गत वर्ष भी मार्गदर्शन देने के लिए हमारा बीच में सर Rashtriya Swayamsevak Sangh के परम पूजनीय sarsanghchalak जी थे। इस साल भी हम बहुत पुण्य हो गया। हमारे बीच में दो दिन sarsanghchalak जी रहेंगे। आज सुबह प्रातःकाल से ही हमारा सभी गतिविधियों चर्चाओं आप सुनते रहते थे। अभी मैं आग्रहपूर्वक प्रार्थना करता हूँ, परम पूजनीय sarsanghchalak जी सबको मार्गदर्शन देंगे।
मंच पर उपस्थित सभी माननीय महानुभाव और सभागृह में उपविष्ट सभी मान्यवर महानुभाव, क्योंकि ये बात कही गई कि मुझे मार्गदर्शन करना है, तो मानव संसाधन मंत्री महोदय ने जो कहा कि मैं किन को बताऊं, ये तो वहां काम करने वाले सब लोग हैं, तपस्वी लोग हैं। वैसे भी केवल नाम आपके अगर आते हाथ में तो यही बात मैं कहता, और आज तो यहां पर वर्णन हुआ है आप क्या-क्या कर रहे हैं, कहां-कहां, तो करने वालों को उसकी आवश्यकता नहीं रहती, परंतु अपना संकल्प पत्र देखने के बाद और यहाँ की चर्चा सुनने के बाद मेरे ध्यान में एक बात आई कि सबको साथ लेकर काम करने की बात आप कह रहे हैं, और शिक्षा वास्तविक शिक्षा हो, भारतीय शिक्षा हो, इसलिए आप लोग काम कर रहे हैं। इन दोनों बातों से मेरा भी sangh का काम करते करते बहुत सारा संबंध आया है। तो आपने अपने अपने अनुभव बताए, मैं भी आपके सामने अपना अनुभव बता रहा हूं। उस अनुभव में कुछ आपके काम की बात आपको हाथ में आई तो अच्छी बात है, नहीं तो इतना बात मान लीजिए कि आज यहां भोजन किया है तो उसके मुआवजे में ये एक काम मुझे बोलने का दिया है तो वो मैं कर रहा हूं। ये मुझे बहुत अच्छी बात लगती है। पिछले बार मैं ज्ञानोत्सव में आया था तभी मेरे मन में आया था, शिक्षा का क्षेत्र ऐसा है कि वो पूरी तरह शासन के अधीन नहीं है अपने भारत में तो, और बहुत अधिक अभी भी शिक्षा समाज के हाथ में है।
इसलिए उस एक क्षेत्र में परिवर्तन सरकार अपनी गति से चलेगी। अब नई शिक्षा नीति अभी आई है, शुरू करने का काम तो बहुत पहले प्रारंभ हुआ था, लेकिन सरकार में समय लगता है, तो वो अपनी गति से चलेंगे। लेकिन समाज अगर मन में ये लाएगा कि शिक्षा में परिवर्तन होना चाहिए तो शिक्षा में परिवर्तन होके रहेगा। और इसलिए ऐसे प्रयोगों को संकलित करना, उनको प्रोत्साहन देना और धीरे-धीरे ये वातावरण बनाना और सबको उसमें जोड़कर शिक्षा में वांछित परिवर्तन लाना, ये शिक्षा में परिवर्तन लाने का सही रास्ता है, ऐसा मुझे लगता है। बाकी अनेक बातें शिक्षा तंत्र के पहलू और कई बातें रहती है, फीस स्ट्रक्चर रहता है और सिलेबस रहता है और कई बातें रहती है। इनके लिए काम करने वाले संगठन है, लेकिन शिक्षा में एक परिवर्तन आना चाहिए, इसलिए सतत प्रयत्नशील अगर पूरा शिक्षा जगत हो गया अपने अपने तरीके से, लेकिन आपस में तालमेल रखते हुए, तो शिक्षा का परिवर्तन ये कोई कठिन बात नहीं है। क्योंकि पहली बात तो है कि ये लगभग सबके मन की बात है। आज तक जितने कमीशंस अपने देश में आके गए, उनके भी संकल्प पत्र अगर उन्होंने तैयार किए होते तो यही संकल्प पत्र उस समय भी बनता। उनकी सिफारिशें उसी प्रकार की है। घर में अपने पाल्य को विद्यालय में, महाविद्यालय में उच्च शिक्षा के लिए भेजने वाले माता-पिता से लेकर तो उनको तैयार करने वाले कुलपतियों तक सबके मन की बात इसमें आती है। और परिवर्तन ये धीरे-धीरे ही आता है और वो अंदर से आता है, ऊपर से थोप के बात नहीं होती। लोग क्रांति की बात करते हैं, लेकिन क्रांति थोपी जाती है। क्रांति के पीछे जनज्वार खड़ा होता है तब वो यशस्वी होती है, लेकिन क्रांति में तात्कालिक कुछ परिस्थिति की प्रतिक्रियाओं में मन में जो एक आग भड़कती है उसका लाभ वो क्रांति लेती है। लेकिन खूब प्रबोधन करके कि क्रांति करके हमको साध्य क्या करना है, ऐसी कोई क्रांति होती नहीं। क्रांति ये तुरंत की बात रहती है, आज शुरू किया और पंद्रह दिन में हो गया।
ऐसी वो क्रांति होती है और पंद्रह दिन में हो गया ऐसा होता है, इसलिए सत्तर साल चला उसके बाद चला गया, ये भी होता है। और हम देखते हैं कि जब तक वो व्यवस्था थी तब तक वैसा चल रहा था, व्यवस्था हटने के बाद पहले जैसा होने में कोई देर नहीं लगी, क्योंकि मूल में परिवर्तन नहीं आया। वास्तव में धीरे धीरे सबका मन बनाकर प्रयास करके जब परिवर्तन आता है ना, तो वो जीवन का, जीवन जीने वालों के चिंतन का, उनके चित्त का, मन का हिस्सा बन जाता है और वो शाश्वत हो जाता है। कानून आता है, कानून के पीछे शासन का बल रहता है, दंड रहता है, तो जब तक पुलिस चौक में खड़ा है तब तक तो लोग मानते ही है, ज्यादा हो गया तो वो भी नहीं मानते, ऐसा होता है। लेकिन सामान्यतः अपने देश में कम से कम पुलिस जहां खड़ा है वहां नियम पालन करने की प्रवृत्ति दिखती है। परंतु पुलिस जाने के बाद वैसे वो कानून बदल गए और बदलते ही है, तो फिर आचरण भी बदल जाता है। आचरण ऊपर से बदल जाता है, स्थायी रूप से बदलता नहीं। लेकिन मन बना के जो होता है तो वो आठ हजार साल पहले आज की गणना के अनुसार भगवान राम ने एक परिवर्तन लाया, वो अभी तक स्थायी है। भगवान राम के उन विचारों को मानने वाले भी सत्ता में थे, न मानने वाले भी सत्ता में थे, उससे कोई फर्क नहीं पड़ा। शिक्षा में परिवर्तन लाना है तो उसी प्रकार से प्रयास हमको करना, और आपने वो संकल्प लिया है, ये बहुत अच्छी बात है। परंतु इस संकल्प को हमको साकार करना है। उत्सव है तो उत्सव में कई प्रकार के लोग आते हैं। उत्सव है, मेला है, समारंभ है, तो जहां उत्सव है, जहां मेला है, वहां जाना, देखना। बहुत सारी रोशनाई रहती है, बहुत सारी भीड़ रहती है, बहुत सारी बातें रहती है, तो देखने का शौक रखने वाले लोग होते हैं। ऐसे शौकिया लोग भी आते हैं। कुछ लोगों के काम होते हैं भगवान के पास। उत्सव भगवान का अगर है तो भगवान को मन्नत कही थी कि ऐसा ऐसा हुआ तो उस उत्सव में पेड़े बांटूंगा, वो पूरी करनी है, क्योंकि डर है नहीं कि तो उल्टा हो जाएगा। या कोई मन्नत बतानी है भगवान को, भगवान मेरा इतना काम कर दे, ऐसे भी लोग उत्सव में आते हैं।
और भीड़ होती है और उस उत्सव के सारी चकाचौंध के तरफ लोगों का ध्यान जाता है, उनका ध्यान उस समय अपने जेब पर नहीं रहता और अपने हाथ में कला है तो अपना बिजनेस हो जाएगा वहां पे, इस इच्छा से भी कुछ लोग जाते हैं। ये तीनों प्रकार के लोग होते हैं। लेकिन चौथा प्रकार होता है, वो वास्तव में उत्सव का अधिकारी है, उत्सव के वास्तविक फल की प्राप्ति उसी को होती है, वो भक्त होता है। अपना उत्सव है, लेकिन अपने चार प्रकार के लोग नहीं, अपने यहाँ एक ही प्रकार है, मैं जानता हूं। जो संकल्प पत्र में उल्लेख है उन सब बातों पर मन से विश्वास करने वाले, उसके लिए अपने अपने स्थान पर प्रयासरत रहने वाले हम सब लोग हैं। बस देखना केवल इतना होता है कि बात अच्छी लगती है, जो बात अच्छी लगती है वो समझ में आती है, ऐसा नहीं है। बात अच्छी होती है, बात अच्छी लगती भी है और उस बात के साथ हम जुड़ भी जाते हैं। उस बात को साकार करने के लिए, उसका प्रचार करने के लिए, प्रसार करने के लिए हम सक्रिय भी हो जाते हैं। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि उस बात को हमने पूरा समझ लिया, उसके लिए अलग से प्रयास करना पड़ता है। आप तो यहाँ सब विद्वज्जन बैठे हैं, आपके बारे में ये समस्या नहीं है, लेकिन जो और लोग जुड़ेंगे इसमें हमारे साथ, उनको कोई भी परिवर्तन लाना है तो उस परिवर्तन का जो मूलाधार है, उस परिवर्तन में जो उद्देश्य है, उस परिवर्तन का आज गत काल सुसंगत जो रूप हमारे सामने है, वो जितना नीचे तक समझ में आए उतना अच्छा। और इसलिए जो हमारे सहयोगी बनकर इसमें लगेंगे उनको समझा सकने की क्षमता, उनको जैसा समझ में आएगा वैसे समझा सकने की क्षमता ये हमारे पास है कि नहीं है, ये निकलने के पहले एक बार देख लेना। उस काम करने चले हैं, मार्केट में जाएंगे, कुछ खरीदेंगे तो पैसा लिया है कि नहीं साथ में, इतना देख लेना। है तो अपने पास, लेकिन तिजोरों में पड़ा है तो काम नहीं आएगा, जेब में चाहिए। तो पहली तो बात है कि हमने कहा कि शिक्षा में भारतीयता होनी चाहिए, लेकिन भारतीयता क्या है? क्योंकि इसके बारे में कई प्रकार के मत चलते हैं। ऐसा भी कभी-कभी दुर्भाग्यपूर्ण दृश्य उपस्थित हो जाता है कि भारतीयता का ही विरोध है, थोड़ा है, ज्यादा नहीं है, निष्प्रभ हो रहा है, लेकिन है तो सही। कुछ तो समाज का हिस्सा होगा, उसके चपेट में आता होगा अन्य अन्य कारणों से। वो तो अपना ही समाज है, उसको भी शिक्षा में लाना है।
तो भारतीयता क्या है और भारतीयता के पक्ष में जो लोग हैं उसमें भी वास्तविक भारतीयता क्या है, उसका एक रूप है, सदियों से चलता आया है। हर एक युग के अनुसार उस रूप में भी अनेक प्रकार के परिवर्तन हुए हैं, इसलिए उसका रूप भी बिल्कुल एक रस ऐसा नहीं है। वो, वो आप जिस जगह से देखेंगे, जिस दृष्टि से देखेंगे और जिस समय देखेंगे उसके अनुसार वो अलग-अलग दिख सकता है। तो समग्रता में उसको समझना, मूल में उसको समझना, उसमें अनिवार्य बातें कौन सी है और काल सापेक्ष बातें कौन सी है, इसको समझना, ये हमको करना पड़ेगा। तब हम लोगों को समझा सकेंगे, लोगों के गले उतार सकेंगे। जैसे मातृभाषा की बात है, एक सामान्य प्रश्न सब बाहर पूछते होंगे, गलत प्रश्न है वो जानते हैं, लेकिन है लोगों के मन में कि ना वो अंग्रेजी पढ़ने से नौकरी के लिए वगैरह अच्छा रहता है, अंग्रेजी माध्यम से। अब यह गलतफहमी है, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सारे तथ्यों के विपरीत है, लेकिन ये हमको बताना पड़ेगा ना। तो तथ्य क्या है हमारे पास? ऐसी कई छोटी मोटी बातें हैं, वैचारिक भी है, व्यावहारिक भी है, जिसका एक बार हमने अध्ययन चिंतन पूरा कर लेना चाहिए और इस संकल्प पत्र के इस विषय को लेके जाना चाहिए। ऐसे अनेक विषय हो सकते हैं। भारतीय शिक्षा, भारत की एक विशेषता है कि भारत में कोई भी बात ये सब घोड़े बारह टक्के ऐसी नहीं चलती। वैसे भी बाकी दुनिया की प्रवृत्ति स्टैंडर्डाइजेशन की है, हमारी प्रवृत्ति प्राचीन समय से कस्टमाइजेशन की है। मैं आयुर्वेद की कोई दवा लेता हूं, जिस वनस्पति से लेता हूं, तो मेरे लिए कहां की वनस्पति चाहिए वही वनस्पति है। मैं जाऊं हरिद्वार में बालकृष्ण जी के पास तो निकाल के दे देंगे हमको, उनके पास इतना बड़ा हिमालय है, वहां से वो लाते ही है। लेकिन मैं नागपुर में अगर रहता हूं बारह महीने, तो आयुर्वेद कहता है कि वहां खोजो, वहां की वनस्पति तुमको ज्यादा परिणामकारक होगी। ये प्रकृति है, सारी दुनिया में प्रकृति ने ऐसा रखा है, हम बने ही उसी से है, तो उसके जो जल वायु भूमि आदि के परिवर्तन होते हैं उससे हम प्रभावित होते हैं। और इसको समझ के आयुर्वेद को देखो आप, तो वो आपकी वात पित्त कफ जनित प्रकृति कौन सी है वो देखता है, आपका आहार कौन सा देखता है, आपका काम कौन सा देखता है, आप रहते कहाँ है देखता है, और ऐसी कई बातें देखकर आपकी दवाई निश्चित करता है। एक दवाई पेटेंट सबको दुनिया में, ऐसा नहीं चलता आयुर्वेद में।
ये कस्टमाइजेशन है। हमारे यहाँ हर बात का ऐसा है, राज्य व्यवस्थाएँ भी हमारे यहाँ अलग अलग रही है प्राचीन समय में। आज उसकी आवश्यकता नहीं है, आज का समय बदला है। लेकिन जब ऐसा समय था तो हमारे मंत्र पुष्प में ओम स्वस्ति साम्राज्यम भोज्यम स्वराज्यम वैराज्यम पारमेष्ठम राज्यम महाराज्यम आधिपत्य समंत पर्यायी, ये सारी राज्य व्यवस्थाएँ उस समय की जो भारतवर्ष में एक साथ प्रचलित थी, और ऐसी अलग अलग होने के बाद भी पृथ्व्यै समुद्र पर्यंताया एक राटी थी, हम एक राष्ट्र थे। ये जो विविधता है वो शिक्षा के क्षेत्र में भी थोड़ी बहुत होगी। शिक्षा के क्षेत्र की दिशा का दिग्दर्शन एक जगह आकर एक विचार बना के हो सकता है, लेकिन इसको लागू करना जगह जगह ये वहां की अपनी परिस्थिति, विशेषताएं, आवश्यकताएं इस पर से तय होता है। तो हमारे सामूहिक प्रयास में दिशा एक रखकर हमको इस विविधता के लिए अवसर देना पड़ेगा। ये मैं नई बात बता नहीं रही हूं, ऐसा ही बता ही नहीं रहा हूं, ऐसा ही हो रहा है, ऐसे ही चलना चाहिए, ये ध्यान में रखना। प्रारंभ में तो हम अपने अपने जगह पर काम कर रहे हैं, यहाँ आकर अपने अपने अनुभव बता रहे, एक होते हैं, फिर हमारे संकल्प बनते हैं और बनना चाहिए, उसमें दिशा तय होती है। बाद में प्रश्न आता है कार्यक्रम होगा, तो कार्यक्रम कहां कैसा हो इसके बारे में इन सब बातों को देख के वहां वहां की बात तय करनी पड़ती है। तो हमारा सामूहिक प्रयास अब जड़ पकड़ेगा तो हमको हमारे कार्य पद्धति में ये लचीलापन रखना पड़ेगा। दूसरी बात जो ध्यान में आती है कि सतत करने का काम है। आज हमने तय किया और हमको जल्दी से जल्दी परिणाम चाहिए, ये तो बात पक्की है। हम हजार साल लड़ेंगे लेकिन विजय प्राप्त करेंगे, ये हमारी घोषणा नहीं है। हमको लड़ना है और हो सके तो कल सुबह तक विजय प्राप्त करनी है। देरी इससे हो इसलिए होगी कि वो हो नहीं सकता कल सुबह तक का, कुछ दिन लगेंगे, इसलिए हम ठीक है उसको बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन जल्दी से जल्दी हमको सफल करना है। लेकिन जल्दी से जल्दी शीघ्रातिशीघ्र करना है, और अगर लंबा चलेगा मामला तो भी हमारे हौसले पस्त नहीं होंगे, हम करते रहेंगे, क्योंकि ये परिवर्तन का काम है। इसको बहुत धैर्यपूर्वक सातत्य से करना पड़ता है।
भाग्य हमारा अच्छा है, छह महीने में हमको परिणाम प्राप्त होंगे। भाग्य हमारा अच्छा नहीं है, छह साल भी लग सकते हैं। लेकिन आज छह महीने करके देख लिया, अब नहीं करना, ऐसा करके छोड़ देंगे तो होगा ही नहीं, और करते रहेंगे तो होगा। सक्सेस और failure, distance between success and failure is three feet. ऐसी एक कहानी मैंने पढ़ी, रीडर्स डाइजेस्ट में पढ़ी, बहुत पुरानी, पुरान मैं विद्यार्थी था तब की बात है। वो सत्य कथा है ऐसा उन्होंने कहा, मुझे मालूम नहीं। लेकिन एक आदमी उसका सब कुछ चला गया, बैंक में नौकरी थी, गलती से किसी को ज़्यादा पैसा चला गया, नौकरी से उनको निकाल दिया गया और सब बैंकों को बताया गया कि इन पर हमारा शक है, ये आदमी ठीक नहीं लगता, वो आएगा नौकरी के लिए तो ध्यान रखना। तो नौकरी के रास्ते सारे बंद हो गए, दूसरा कुछ कर नहीं सकते। और अमेरिका में ऐसा होता है, ऐसा कहते हैं कि भाई पैसा नहीं है तो फिर पत्नी भी साथ नहीं, उसने भी डाइवोर्स ले लिया। और जाते जाते मेरे भावी जीवन के की व्यवस्था के लिए कार, बंगला सब कुछ ले गई। अभी इसके पास कुछ भी नहीं है, जेब में कुछ सौ सवा सौ डॉलर्स थे, बाकी कुछ नहीं है। तो अब करना क्या, सारे रास्ते बंद है, जीने में कोई मतलब नहीं है। उसने सोचा आत्महत्या करेंगे, लेकिन आत्महत्या करने के पहले सवा सौ डॉलर्स में जितना आयुष हो सकता है उतना करेंगे, तो जाएंगे। वो ला वेगास में वो चला गया, वहाँ जुआ बहुत खेला जाता है, तो इसको अपना भाग्य होगा तो थोड़ा बढ़ाएंगे, नहीं तो जाएगा गड्ढे में सारा पैसा, फिर मर जाएंगे, ऐसा सोच के गया। शाम को पहुंचा होटल में, इवनिंग न्यूज़पेपर्स थे, उसने पढ़ा तो उसमें एक नीलामी की नोटिस थी। रेगिस्तानी इलाका है आसपास सब, उस रेगिस्तान में दो तीन किलोमीटर लंबी और एक डेढ़ किलोमीटर चौड़ी ऐसी जमीन कुछ साल पहले माइनिंग कंपनियों में खरीदी खरीदी थी उन्होंने, क्योंकि उनको लगता था कि इसमें मैंगनीज मिलेगा, और दो चार कंपनियों ने मिलकर वो खरीदी थी और वह खुदाई चलाई, और बहुत खोदा बहुत खोदा, ढाई सौ फीट नीचे जाने के बाद भी उनको कुछ नहीं मिला। इसलिए उन्होंने सबने सोचा खर्चा फालतू ही हो रहा है, मिलेगा तो कुछ नहीं, तो इसको नीलाम कर देते हैं। इसलिए उन्होंने नीलामी की नोटिस ली। इसको लगा जुआ खेलने से पहले ये अच्छा, इसको आजमा के देखेंगे, मरना ही है, गड्ढा तैयार मिलेगा, जमीन के मालिक के नाते मरेंगे, तो चला गया। अब वो दो तीन किलोमीटर लंबा चौड़ा गड्ढा कौन खरीदेगा, कोई आया ही नहीं, यही एक पहुंचा। तो कुछ पचहत्तर अस्सी डॉलर में उसके नाम वो जमीन हो गई।
ग्यारह बजे गया था समय के अनुसार और एक डेढ़ बजे तक काम पूरा हो गया, जमीन इसकी हो गई, वो मजदूर आ गए कि साहब हमको आज तक की मजदूरी उन्होंने चुका दी है कंपनियों ने, तो पांच बजे तक का हमारा वादा है, आप कहते हैं तो तब तक हम काम करते हैं, नहीं तो हम जाएंगे घर। तो उसने कहा कि पैसा लिया ही है तो काम करो। तो उन्होंने खोदा, तीन फीट खोदा, उसके बाद मैंगनीज मिला सैंपल्स में, उसकी खदान चल पड़ी और फिर वो अरबपति हो गया। उसकी कहानी देके वो रीडर्स डाइजेस्ट कहता है कि distance between success and failure is three feet. तीन फीट के लिए धैर्य चूक जाने वाले ध्येय प्राप्ति के लिए उपयुक्त लोग नहीं है। और वो तीन फीट कहां से शुरू होते हैं वो कोई नहीं बता सकता। और इसलिए हमको सतत इस प्रयास को बढ़ाते रखना पड़ेगा। तरह तरह के अनुभव आएंगे, उत्साहवर्धक आएंगे, हो सकता है कुछ निराशा पैदा करने वाली भी, लेकिन सब होने के बाद भी ये समझना कि अपना संकल्प सत्य है और हमारे हृदय में कोई स्वार्थ नहीं है। ऐसा काम आज ना कल यशस्वी होता है, उसका समय आना पड़ता है, बस इतनी बात है। समय आने तक उसके लिए सतत प्रयास करने वाले लोग चाहिए, वैसा हमको बनना पड़ेगा। तीसरी बात है, हम सबको साथ लेना चाहते हैं, तो सबको साथ लेने के लिए पहला काम करना पड़ता है, मैं और मेरा सबको छोड़ना पड़ता है। वो जितनी मात्रा में हम छोड़ सकते हैं, हम कोई योगी महात्मा नहीं है, अहंकार का पूर्ण निराश कर देंगे, संभव नहीं है। देवों के भी अहंकार के हरण की, गर्वहरण की कथाएं हम सुनते हैं, हम तो मनुष्य हैं, परंतु हम उसको कम कर सकते हैं ध्येय के लिए, जितना अधिक कर सकते हैं। और मैं मेरा यानी व्यक्तिगत बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन अपने अपने संस्था का, अपने अपने संगठन का ये अभिनिवेश रहता है, मिलकर काम करते समय भी रहता है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है जैसे महाभारत युद्ध के बाद यादवों का हुआ कि युद्ध में किसका पराक्रम ज्यादा था, इसको लेकर आपस में झगड़ा हुआ और सारा वंश नष्ट हो गया। अब युद्ध तो हो गया, समाप्त हो गया, उसके बाद ये सारा हुआ। शिक्षा कभी समाप्त होने वाली नहीं है। वो जब मनुष्य पैदा हुआ तब से, और अगर कहीं मानव जाति का अंत है तो उस अंत तक शिक्षा ये सदैव की आवश्यकता है। मनुष्य जीवन में जैसे हवा सदैव आवश्यक है, वैसे शिक्षा और स्वास्थ्य ये दो बातें मनुष्य जीवन की आवश्यकता है, इसलिए वो सदैव रहेगी, जब तक मनुष्य है तब तक रहेगी। तो इसमें इस प्रकार के झगड़े का अवसर नहीं है। और ये झगड़े होते तब है जब हम निकट आते हैं। अपरिचित व्यक्ति से कभी झगड़ा नहीं होता अपना।
परिचय जैसे दोस्ती का कारण बनता है, वैसे परिचय झगड़े का भी कारण बन सकता है। और इसलिए जब साथ लेना है सबको तो अपने अपने संगठनों के, विचारों के अभिनिवेश छोड़ने पड़ेंगे। विशेषकर अतुल जी ने कहा है सब प्रकार के लोगों को साथ लो, तो वही बात है कि आठ बातें हमारी अलग अलग है, लेकिन दो बातें मिलती है, तो उसके लिए हम मिलकर काम करेंगे, ऐसा हमको सोचना चाहिए। वैचारिक मतभेद भी कभी कभी होता है, लेकिन उसको भी इस स्वभाव से हम पाट सकते हैं और पाटना चाहिए, क्योंकि वैचारिक यानी मूल दृष्टि के बारे में मतभेद है ऐसा तो नहीं होगा। हमारा जो संकल्प है उसके बारे में सब एक मत है, इतनी केवल आवश्यकता रहती है। हाँ भाई, ये होना चाहिए, इसको सबकी मान्यता चाहिए। नहीं नहीं, ये नहीं होना चाहिए, ऐसा है तो फिर काम नहीं चलेगा। ये होने के लिए हम काम कर रहे हैं, इतना तक हम देखें, बाकी ठीक है, अनेक बातों में मतभेद हो सकते हैं, इसको क्रियान्वित कैसे किया जाए इसके बारे में मतभेद हो सकता है, आज करना है कि कल करना है इसके बारे में भी मतभेद हो सकता है, पद्धति, समय आदि कई बातों को लेकर, क्योंकि हम अलग अलग व्यक्ति है, अलग अलग संगठन है, अलग अलग मत हो ही सकते हैं, परंतु उनको भूल जाना, ये अलग अलग होगा, अलग अलग है, फिर भी हमने साथ रहकर काम करने का निश्चय किया है। ये संगठन की भावना है जो संगठन मंत्र में समानो मंत्र समिति समानी समानम मन सह चित्तमेशाम। तो विनोबा जी कहते हैं कि सब जगह ऋग्वेदकारों ने समानो मंत्र समिति समानी समानम मन सह चित्त, चित्त के बारे में सह कहा है, वहां सम नहीं कहा। वो कहते हैं कि ऋग्वेदकार मनुष्य को जानते थे, वो ये जानते थे कि आदमी का सब कुछ समान हो सकता है, लेकिन उसका चित्त कभी समान नहीं हो सकता, अलग अलग व्यक्तियों का चित्त अलग अलग ही रहता है। तो उसमें से अलग अलग प्रकार की कल्पनाएं, विचार, ये सारा दर्शन वगैरह सब निकलने के बाद भी अगर ये पक्का है कि ये होने के बाद भी हमको मिलकर चलना है, तो सहचित्त होकर भी हम चल सकते हैं, बाकी बातें समान बनाकर। इसको ध्यान में रखकर हमको आगे चलना पड़ेगा। और इसलिए ऐसी छोटी छोटी बातें, नाम किसका होगा, किसके बैनर के तले कार्यक्रम होगा, क्रेडिट किसको मिलेगा, आपके इतने लोग तो हमारे क्यों नहीं इतने, ऐसी छोटी छोटी बातें आती है। बड़ा मन करके इन बातों को पाट कर हमको सबको साथ लेकर चलना पड़ेगा। और इसलिए बहुत क्रुशियल बात अपनी रहेगी, हमारा संपर्क चाहिए, हमारा संवाद चाहिए।
अपने संगठन में भी सहयोगी कार्यकर्ता इस सबको साथ लेने के काम में जो अपने रहेंगे, उन सबसे अच्छा घनिष्ठ परिचय, संपर्क, उसके लिए समय देना पड़ता है, उसके लिए जाके मिलना पड़ता है, साथ काम उनके करना पड़ता है, उनको साथ लेकर करना पड़ता है। मनुष्य ध्यान में आता है, मन का मन से संबंध होता है, उससे संवाद होता है। आप जो, आपका जो मत अलग है और आप उस पर आग्रही है, वो क्यों है, ये मेरे ध्यान में आता है। ये जब मेरे ध्यान में आता है तब उनके उस आग्रह को बर्दाश्त करके उसको बिना काटे या बिना उसका विरोध करे मैं उनको अपने साथ उनके आग्रह के बावजूद जोड़ सकता हूँ। ये बात लीजिए, डॉक्टर साहब गए एक बार, उनके कम्युनिस्ट मित्र थे कॉमरेड रुईकर, बड़े प्रसिद्ध नेता। डॉक्टर साहब हिंदुत्ववादी, वो कम्युनिस्ट, वो बड़े गर्भश्रीमंत। डॉक्टर साहब के घर में दो खाने की व्यवस्था नहीं थी। वो कहते थे कि मैं पुअर कैपिटलिस्ट हूँ, आप एक रिच लेबरर हो, ऐसा उनको बोलते थे। तो डॉक्टर साहब उनके आ गए, उन्होंने पूछा कि कल अगर मैं आ गया और आपको बताया सुबह शिवाजी महाराज का राज्य सुबह से शुरू हो गया, वो वापस आ गए और उनका राज्य शुरू हो गया, तो आप क्या करेंगे? तो उन्होंने क्या पूछने की बात है, मैं हाथी घुमाऊंगा सारे नागपुर में, हाथी पर से पेड़े बंटवाऊंगा। तो फिर हम और आप चाहते तो एक ही बात है, तो बाकी बातें लोग झगड़ा क्यों करते हैं आपस में? ये होने के लिए हम सब मिलकर प्रयास करें। ये सहचित्त वृत्ति है, उसका प्रदर्शन हमको करना पड़ेगा, उसका आचरण हमको करना पड़ेगा। तब सब लोगों को साथ लेने का अपना सपना बहुत आसानी से, अन्य विषयों में इसके बाद भी थोड़ा समय लगेगा, इस विषय में बहुत जल्दी सारे समाज में साथ चलने का वातावरण बनेगा। और ऐसा करते समय फिर चलना है तो अपना काम ही ऐसा है कि इसमें कोई अंतिम शब्द नहीं है, हमको प्रयोग करने पड़ेंगे, प्रयोगों की समीक्षा करनी पड़ेगी, समीक्षा में से एक सामूहिक निष्कर्ष निकालने पड़ेंगे और उन निष्कर्षों को प्रचार में लाना पड़ेगा, सबको बताना पड़ेगा, आप भी करके देखो, बताना पड़ेगा, उसके आधार पर उसका प्रसार होगा। तो ये जो सतत प्रयोगशीलता है उसको अवसर मिलना चाहिए। आपको बताने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि शिक्षा संस्कृति उत्थान न्यास ये कोई संगठन नहीं है, वो एक मंच है। तो यहाँ उन प्रयोगों की स्वतंत्रता तो है ही है। यहाँ कोई एक अनुशासन में सब बंदे वगैरह ऐसी बात नहीं है। अनुशासन सब में है, लेकिन संगठन में वो उसमें चलना पड़ता है फॉर्मेशन में। यहाँ वैसा नहीं है, मंच है, और इसलिए वो प्रयोगशीलता की स्वतंत्रता रहेगी।
लेकिन प्रयोग पूरा होने दो, उसका फल मिलने दो, उसकी समीक्षा होने दो, उसके बाद निष्कर्ष निकालो। पहले से ही भविष्य मत करना, आपका प्रयोग असफल होगा, गड़बड़ होगी, आप मत जाओ, ऐसा पहले से करने की जरूरत नहीं, करके देखने दो क्या होता है। इस प्रकार से लोग साथ में आएंगे और ऐसा होगा तो फिर इसका जो दबाव खड़ा होगा उसमें व्यवस्था या तंत्र इसे स्वीकार करेगा। वो चाहते हैं, आज जो लोग हैं जगह जगह उस व्यवस्था में, वो इन बातों को चाहते हैं, लेकिन वो एक चौखट में है, अपना मंच है, इसलिए हम स्वयं रहे एक तरह से। उनका वैसा नहीं है, एक व्यवस्था में है, उनको इसके हिसाब से चलना पड़ता है, देर भी लगती है, कुछ बातें मन में होने के बाद भी कर नहीं सकते। तो उन पर टीका टिप्पणी करने में कोई मतलब नहीं है। हम समाज में ऐसा खड़ा करें, समाज जिस दिशा में चलेगा ना उस दिशा में सबको जाना पड़ता है, इच्छा हो ना हो। तंत्र की इच्छा नहीं है तो तंत्र अपने आप को बदल लेगा। लेकिन इन सब बातों को मानने वाले लोग जहां जहां हैं वहां वो प्रयास करेंगे। इन बातों का महत्व तब ध्यान में आएगा उस वातावरण में से, और फिर इन बातों का तंत्र में भी स्वीकार होगा। और ऐसा क्रमशः परिवर्तन आता है तो एक बार वो आ गया तंत्र में तो फिर वो चलते रहेगा, क्योंकि वो केवल तंत्र में इसलिए नहीं, जो पढ़ने वाला विद्यार्थी है, जो उसको पढ़ाने वाला आचार्य है, दोनों को इस बदले हुए पद्धति में क्या लाभ है, क्या आनंद है, क्या श्रेय है, क्या प्रिय है, इस सब का प्रत्यक्ष अनुभव मिलेगा। और इसलिए फिर हमको बताने की आवश्यकता नहीं। व्यापार की भाषा में बोलेंगे तो वो अपना माल बेचने के लिए हमको कहीं जाना नहीं पड़ेगा, लोग हमारे दुकान पर आकर लाइन लगाकर माल ले जाएंगे। इस प्रकार की स्थिति होती है। शिक्षा क्षेत्र में आप सब लोग प्रयोग कर रहे हैं, आपको ये पता है और अनुभव भी इसका है। लगातार ऐसा हम अगर काम करते रहेंगे और अधिकाधिक लोगों को जुटाते रहेंगे, बहुत लोग हैं। पिछले बार भी मैंने कहा था, पिछले बार कुछ 300 350 प्रयोग आए थे, लेकिन साढ़े तीन हजार चार हजार प्रयोग होंगे ऐसा उस समय लगा। आज आपकी संख्या देखकर मुझे लगता है कि और बहुत लोग हैं, क्योंकि ऐसे लोग मुझे मालूम है जो यहाँ नहीं है। मैं बताऊंगा, उनसे संपर्क होगा, वो भी जुड़ेंगे, लेकिन जब तक वो जुड़ेंगे तब तक और लोग ध्यान में आएंगे।
क्योंकि शिक्षा के क्षेत्र में ये प्रयोग चल रहे हैं और शिक्षा के क्षेत्र में इस प्रयोग को करने के लिए व्यक्ति किसी विद्यालय महाविद्यालय के लिए रुकता नहीं, उसको जब ये आवश्यकता प्रतीत होती है वो कर लेता है। मेरे अपने गृह जिले में एक छोटे ब्लॉक खंड के गांव में एक जनजातीय लड़की वो प्राइमरी स्कूल टीचर हो गई। अब प्रामाणिक थी इसलिए रिजल्ट चढ़ा बढ़ा के बताने की बात नहीं थी, तो उसकी क्लास का रिजल्ट बहुत कम लगता था, तो हर बार एक्सप्लेनेशन कॉल अप होना वगैरह सारा चलता था। थोड़ी अंतर्मुख हो गई, ऐसा क्यों हो रहा है? तो उसके जो ध्यान में आया, ये ध्यान में आया कि ये पाठ्यक्रम ऐसा है कि इनके पल्ले ही नहीं पड़ेगा ना, उस परिस्थिति में से जो यहां पढ़ने के लिए आ रहे हैं उनके पल्ले नहीं पड़ेगा न, उसको जबरदस्ती अपने अंदर लेने के बाद उसका कुछ उपयोग होने वाला है, इसलिए उसमें रुचि ही नहीं है। और उस सिलेबस के अनुसार, उस परीक्षा के प्रश्नों के अनुसार जो लोग फेल होते हैं वो अन्यथा कई क्षेत्रों में अपना कर्तृत्व दिखा रहे हैं। तो उसने ऐसे सब बालकों के लिए अपने मन से और प्रयोग शुरू किए, और फिर बाद के और उच्च वर्गों की परीक्षाओं में वो लड़के जब अव्वल आने लगे तब शासन का ध्यान गया, तो महाराष्ट्र शासन की शिक्षा सलाहकार समिति में उस लड़की को जो प्राइमरी टीचर थी, टीचर रहते हुए उसको स्थान मिला। उसने किताब भी लिखी है इसकी। तो ऐसा नहीं है कि कोई रुकता है, क्योंकि ये जीवन की आवश्यकता है, शिक्षा और स्वास्थ्य जीवन की आवश्यकता होने के कारण अगर सुविधा नहीं है तो लोग उसके लिए रुकते नहीं। प्राप्त परिस्थिति में सुविधा कैसे बनाना, इसका प्रयास उनका प्रयोग चलते रहता है। और इसलिए इन सब बातों को ध्यान में रखकर हम अपना प्रयास तुरंत शुरू करेंगे, समय देकर ये काम करेंगे और समय देकर काम करने वालों की संख्या बढ़ाएंगे जगह जगह, तो ये बहुत गति से बढ़ेगा। और आज के वातावरण में मुझे लगता है कि हम बहुत जल्दी भारत में शिक्षा का स्वरूप आमूलचूल बदल कर रख देंगे अच्छी तरह से, उसका लाभ हो इस तरह से। इतना सामर्थ्य अपने इस अभिक्रम में है तो तन मन धन पूर्वक उसको आगे ले जाने के लिए आप लोग संकल्पबद्ध होइए और आगे बढ़िए। इतना एक निवेदन रखता हूं, क्योंकि मैं उस क्षेत्र से प्रत्यक्ष नहीं हूं, इसलिए आपको निवेदन कर रहा हूं, नहीं तो मैं भी इसमें लगता। और अभी जहां हूं वहां से जितना मैं कर सकूंगा उतना मैं जरूर करूंगा, ये आश्वासन भी देता हुआ अपने चार शब्द समाप्त।